Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक यूट्यूबर हैं और आपका चैनल मोनेटाइज है तो ये आपको अच्छे से पता होगा कि हमारी यूट्यूब से जो भी अर्निंग होती है वो वाई टी स्टूडियो में हमें डॉलर के रूप में वहाँ पे दिखाई देती है। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप उस डॉलर की Currency को जो आपको डॉलर में दिखाई देती है उसको आप Rupees में कन्वर्ट कर सकते हैं। मतलब आपको जो भी अर्निंग होगी वो वाई टी स्टूडियो में आपको Rupees में दिखाई देगी। तो उसको कैसे कन्वर्ट करते हैं वो मैं आज आपको इस वीडियो में सिखाने वाला हूं। और ये सारा प्रोसेस मैं आपको मोबाइल फ़ोन से ही करके दिखाऊंगा, आपको किसी भी पीसी या लैपटॉप की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वीडियो छोटी सी है पर काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अब जैसा कि आपको पता है कि मैं अपने चैनल पे फ्री प्रमोशन कर रखे हैं, तो मेरी लास्ट वीडियो पे जिसका सबसे पहले कमेंट आया था उसका चैनल आपको मेरी स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा होगा। प्लीज़ जाके इनके चैनल को सपोर्ट कीजिए और इनके चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, आप वहां से जाके भी इनके चैनल को ज़रूर चेकआउट करें और इन्हें पूरा पूरा सपोर्ट करें। अगर आप भी विनर बनना चाहते हैं तो आपको एक छोटा सा काम करना है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है और वीडियो को पूरा देख के उसे लाइक और उस पर एक कमेंट करना है। और जिसका भी पहला कमेंट होगा उसको मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में प्रमोट करूंगा उसके चैनल को। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो यहाँ पे मैं सबसे पहले आपको वाई टी स्टूडियो में डॉलर दिखा देता हूँ कि किस तरीके से दिखाई देते हैं। तो मैं वाई टी स्टूडियो की जो ये एप्लीकेशन है इसको ओपन करता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ये your estimated revenue के सामने आपको यहाँ पे डॉलर दिखाई देते हैं। अब हम इन डॉलर को यहाँ पे Rupees में कैसे कन्वर्ट करेंगे वो प्रोसेस आप ध्यान से देखिएगा। तो उसके लिए हमें बैक आ जाना है। इसके बाद हम चलेंगे अपने क्रोम ब्राउज़र के अंदर। क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है और यहाँ पे हमें ऊपर टाइप करना है studio dot YouTube dot com, studio dot YouTube dot com search करना है हमें यहाँ पे और अपने चैनल में हमें लॉगिन कर लेना है। ठीक है, मैंने लॉगिन किया हुआ है। इसके बाद यहाँ पे ये ऑप्शन आएगा तो कंटिन्यू टू स्टूडियो पे क्लिक करना है। तो आपके सामने यहाँ पे आपके चैनल का डैशबोर्ड खुल जाएगा। जैसे मेरा ये डैशबोर्ड खुला हुआ है। ठीक है, आपको इसमें सिंपल मैंने जूम करके दिखाया आपको, यहाँ पे नीचे आ जाना है आपको सबसे, और यहाँ पे आपको ये सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा। आपको सिंपल इस सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से सेटिंग्स खुल जाएंगी। उसके बाद आपको ये जर्नल के अंदर यहाँ पे ये जो Currency का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आप देख सकते हैं ये यूएस डॉलर के अंदर है। तो हम यहाँ से इस पर क्लिक करेंगे और आप देख सकते हैं आप जिस कंट्री में रहते हैं उस कंट्री के हिसाब से आप अपनी Currency को सेट कर सकते हैं। यहाँ पे आप किसी भी कंट्री में हो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मुझे इंडिया का करना है तो इंडिया वाला मैं इसमें देख लूँगा, ऊपर होगा कहीं आई में, तो आई यहाँ पे आप देख सकते हैं I N R Indian rupees लिखा हुआ है। तो हमें सिंपल इस पर क्लिक करना है।
उसके बाद हमें यहाँ पे नीचे ये सेव का ऑप्शन आ जाएगा, इस सेव वाले पे क्लिक कर देना है। ठीक है, ये सेव हो गया। अब मैं आपको वाइट स्टूडियो में जाके दिखाता हूँ। इसके बाद अपनी एप्लीकेशन ओपन कर लेंगे हम। यूर एस्टिमेटेड रेवेन्यू के सामने अब Rupees में दिखा रहा है, जो रुपए में दिखाता है इंडियन में, ठीक है, वो Rupees अब आपको यहाँ पे दिखा रहा है। तो इस तरीके से आप अपने वाइट स्टूडियो में जो आपको डॉलर दिखाई देते हैं उसको आप Rupees में कन्वर्ट कर सकते हैं। आप किसी भी कंट्री से हो, आप अपनी कंट्री के अकॉर्डिंग अपनी Currency को कन्वर्ट कर सकते हैं उसे देखने के लिए।
तो फ्रेंड्स, अब आप ये सीख गए होंगे कि आप किस तरीके से अपने वाईटी स्टूडियो के डॉलर की Currency को आप Rupees वाली Currency में कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन, कोई भी क्वेरी है आपके माइंड में, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। Thank you.